ओके, तो सबसे पहले डिस्कस करते हैं कि वायरलेस है क्या, है ना। नाम से ही पता चलता है एक ऐसा नेटवर्क है जिसमें वायर ही नहीं है, विदाउट वायर का, वायरलेस, बिना वायर्ड का एक नेटवर्क है जिसको बोलते हैं wireless network, है ना। तो नेटवर्क से इसने ज़रूरत को ही हटा दिया है कि आपकी वायर हो या ना हो, है ना। अच्छा, ऐसा क्यों करना पड़ा अपने को? देखिए, जो वायर्ड नेटवर्क थे ना, उनकी कुछ शॉर्टकमिंग्स थी, कुछ दिक्कतें थी। कैसे? पहला तो ये है कि जब भी आप किसी भी डिवाइस को वायर से जोड़ते हैं तो वो जो वायर की लेंथ है उससे दूर तक आप अपने डिवाइस को नहीं ले जा सकते। दूसरा, मूव अराउंड करना बहुत मुश्किल होता है। जैसे आपका लैपटॉप है, सोचिए आपकी वायर लगी हुई है तो घर के इस कोने से दूसरे कोने में जाना वो कन्वीनियंट नहीं है, समझ पा रहे हैं, सुविधाजनक नहीं है, पहला। और ऑफिसेज में भी यही हिसाब, बल्कि ऑफिसेज में ज़्यादा दिक्कत है क्योंकि वहाँ आपको ना रिजिड स्पेस मिलता है काम करने के लिए। तो अच्छा, एक और चीज़ बड़ा ही कॉमन जिसकी वजह से आप भी सोचेंगे कि हाँ जी wireless networking की ज़रूरत ही ज़्यादातर इसलिए पड़ी थी। मान लो मोबाइल जो आपके डिवाइसेज हैं छोटे, दिन ब दिन छोटे होते जा रहे हैं, कंप्यूटर्स आप देखिए स्लिम आ रहे हैं बिल्कुल लैपटॉप, है ना। तो वहाँ पे आपको लैन कार्ड अगर देना पड़ेगा ना, आर जे फोर्टी फाइव का कनेक्टर, तो आपका लैपटॉप का साइज़ मीन्स थिक होगा, मोटा पड़ेगा थोड़ा सा, तो वो स्लिम नहीं बन सकता लैपटॉप। जैसे मैं अपने लैपटॉप की बात करूँ, मेरे पास लिनोवो का लैपटॉप है, आइडिया पैड थ्री ट्वेंटी एस, है ना। इसके अंदर आपको लैन कार्ड मिलेगा ही नहीं, इसमें लैन कार्ड ही नहीं है, मैं सिर्फ वायरलेस से ही, देखिए वाईफाई से ही नेटवर्क चला सकता हूँ, इंटरनेट। तो एक ये वजह थी कि जितने डिवाइस छोटे होते जाएंगे वायर से जोड़ना उनको मुश्किल होता जाता है, तो इसीलिए wireless network की ज़रूरत पड़ी। अच्छा, wireless networking की जब आप बात करें तो ऐसा नहीं है कि आपका नेटवर्क में से सारी जगह से ही आप वायर हटा दोगे, नहीं, जो आपका बैक एंड का नेटवर्क है ना वो तो वायर ही रहेगी। आपका सेवेंटी टू एट्टी परसेंट आपका जो नेटवर्क है वो वायर्ड रहेगा, पहले वाला एज it is, routers कहीं नहीं जाएंगे, स्विचेस, फायरवॉल सब वही हैं। होगा क्या, कुछ एक्स्ट्रा डिवाइसेज ऐड होंगे, कुछ एक्स्ट्रा प्रोटोकॉल्स ऐड होगी, और सिर्फ क्यों, ताकि जो एंड डिवाइसेज हैं वो आपके नेटवर्क को एक्सेस कर पाएँ विदाउट वायर्स, मीन्स वायरलेस। क्योंकि सारा गेम किसके लिए है कि जो एंड यूजर्स हैं, एंड डिवाइसेज हैं, वो नेटवर्क को एक्सेस कर पाएँ, अपनी एप्लीकेशंस रन कर पाएँ, इंटरनेट चला पाएँ, या फिर सर्वर पे कुछ अपलोड या डाउनलोड कर पाएँ, राइट। तो वो जो पहले वायर से सब कुछ कर पा रहे थे, अब वो वायरलेस करें, राइट। तो पहले वाला एग्जिस्टिंग नेटवर्क तो वही है, उसके अंदर हमने कुछ डिवाइसेस, कुछ प्रोटोकॉल्स और ऐड कर दिए, समझ पा रहे हैं। So this is about wireless networking. तो ऐसा नहीं सोचना कि ये कुछ अलग ही नया तरह का ही नेटवर्क होगा, नहीं।
क्या ऐड होगा जब भी आप एक wireless network बनाएंगे? एक access point एक डिवाइस है, दूसरा एक डिवाइस है वायरलेस कंट्रोलर। देखिए जब भी आप मान लो आपको मोबाइल में कुछ भी नया काम करना हो तो या तो उसके लिए नया हार्डवेयर लगाना पड़ता है या नया सॉफ्टवेयर, है ना। मान लो मुझे गेम खेलना है पबजी, सिंपल सा एक एग्जांपल, तो क्या मैं उसका ऐप डाउनलोड इंस्टॉल किए बिना खेल सकता हूँ? नो। जैसे मेरा पीसी है, वहाँ पे मुझे वायर से ही इंटरनेट चलता है, मुझे वायरलेस कनेक्टिविटी चाहिए, तो क्या मैं विदाउट वो जो आपको याद है यूएसबी की फॉर्म में एक छोटा सा डिवाइस आता है, स्टिक ट्रांसीवर जिसको बोलते हैं, क्या आप वो लगाए बिना वायरलेस का कनेक्टिविटी ले सकते हैं? नहीं। तो इसी वजह से नेटवर्क में भी जो आपके इंफ्रास्ट्रक्चर नेटवर्क्स हैं, बड़े नेटवर्क्स, उनमें वायरलेस की कनेक्टिविटी देने के लिए ये दो डिवाइसेज हैं, access points and wireless controllers. Access point जो डायरेक्टली कॉन्टैक्ट में रहेंगे डिवाइसेस के, जैसे मुझे मोबाइल पे, लैपटॉप पे वाईफाई से इंटरनेट चलाना है, तो आपने देखा होगा रेलवे स्टेशन पे, आपके बैंक्स में, होटल्स में, रेस्टोरेंट में आपको छोटे-छोटे गोल से डिवाइस लगे मिलते हैं, है ना। और आपको अगर याद हो, हमने नेटवर्किंग डिवाइसेस की सीरीज़ में भी एक्सेस पॉइंट्स के बारे में काफ़ी कुछ जिक्र किया था। आप देखिए अगर ऑनलाइन भी जाएंगे, वहाँ पे आप लिखेंगे access point, आपको इमेज देखने को मिलेंगी, राइट। ये देखिए मैंने आपके लिए ढूंढा है, यहाँ पे access point लिखा जस्ट गूगल पे, आप ये देखिए इस तरह के आपको अलग-अलग कंपनीज़ के अलग-अलग शेप के मिलेंगे। सिस्को का है, आपका डी लिंक का है, बहुत सारी कंपनीज access point बनाती है, टीपी लिंक है जैसे, है ना। तो इस तरह के डिवाइसेस रहते हैं। अब इन डिवाइसेस को मान लो आपके ऐसे हंड्रेड डिवाइसेस लगे हैं आपके कॉलेज में, उनको मैनेज करने के लिए ना एक डिवाइस आता है जिसको बोलते हैं कंट्रोलर, वायरलेस कंट्रोलर, राइट। अच्छा, वायरलेस जो नेटवर्क्स हैं उनसे आपको एक्स्ट्रा क्या मिलता है? एक तो मोबिलिटी, मीन्स जैसे आप एक जगह से दूसरे जगह पे जाएं, अगर आपको वायर कैरी नहीं करनी तो आपके लिए बहुत आसान है अलग-अलग जगह पे जाके इंटरनेट चला पाना, नेटवर्क को एक्सेस कर पाना, है ना। कन्वीनियंट है, सुविधा हो जाती है, आपको बार-बार आईपी नहीं डालनी, आपको बार-बार अपनी सेटिंग्स चेंज नहीं करनी, वायर का कोई गेम नहीं है, राइट। तो ये आसान है यूज़ करना आपके लिए। ओके then, अच्छा ये सारा हुआ हमारा वायरलेस के थोड़ा बेसिक पार्ट के बारे में। अभी अगर हम देखें थोड़ा सा कोर wireless networking के बारे में पढ़ने के लिए, तो देखिए जो आपका wireless networking है, अब वो हवा में है, एयर में है, कोई फिजिकल कंस्ट्रेंट उसमें एज सच नहीं है कि वायर होगी उसके अंदर सारा सिग्नल जाएगा। वायर के अंदर तो आप कंट्रोल कर सकते हैं, रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं, पर एयर में नहीं। देखिए जैसे मान लो आपके कॉलेज में वाईफाई का नेटवर्क है, इंटरनेट चल रहा है, पर जो मान लो कॉलेज के बाहर कोई सड़क है, कोई आपकी मान लीजिए मोहल्ला है वहाँ पे, तो वहाँ पे जो लोग रह रहे हैं उनके लिए भी तो वो S S I D available है। जैसे मान लो यहाँ पे आप देखिए, ये मैं अपने इंटरनेट को यूज़ कर रहा हूँ वाईफाई से, लेकिन जो मेरे पड़ोसी हैं उनको भी तो ये अवेलेबल है ये, राइट। तो बहुत सारे ऐसे वेरिएबल्स हैं जो अफेक्ट करते हैं आपके वायरलेस को, उसकी सिक्योरिटी को, उसके स्पीड को, उसके ओवरऑल इंफ्रा को। तो इसके लिए क्या है, आपको वाईफाई में कुछ स्टैंडर्ड्स फॉलो करने रहते हैं ताकि आप सारा जो एक एनवायरनमेंट है उसको फ्रेंडली बना पाओ यूजर्स के लिए, सेफ बना पाओ, राइट। तो वो कौन से कौन से हैं आपके, देखिए दो पॉइंट्स मैंने यहाँ पे डाले हैं।
कॉमन स्टैंडर्ड फॉलो करना चाहिए सबसे पहले तो सारे डिवाइसेस को। कैसे? एपी अगर आपका 802.11 ए पे काम कर रहा है, राइट, आपकी 2 एमबीपीएस की स्पीड दे रहा है, या फिर डॉट एन या डॉट जी जिसकी हम बात करेंगे आगे, ये सारे वायरलेस स्टैंडर्ड्स कौन से कौन से रहते हैं, किसकी क्या स्पीड है। तो अगर उधर जो आपका स्टैंडर्ड्स है आपके नेटवर्क डिवाइस पे, access point पे, तो आपके मोबाइल में भी वो सपोर्टेबल होना चाहिए, तभी दोनों वायरलेस से एक दूसरे से जुड़ पाएंगे, अदरवाइज नहीं जुड़ पाएंगे, राइट। और wireless coverage must exist in the network. जैसे मान लो आपका access point लगा है आपसे 10 फीट 50 फीट दूर और आप थोड़े से इधर हैं, तो अगर उसकी रेंज वहाँ तक नहीं है, उस कवरेज एरिया तक, आप उसके बीएसएस में नहीं हो, राइट, ईएसडी में नहीं हो, तो आप तक उसका नेटवर्क नहीं आ पाएगा। तो ये सारा एनवायरनमेंट, ये सारा इंफ्रा हम बिल्कुल डिटेल में अभी डिस्कस करने वाले हैं, राइट। अच्छा, थोड़ा सा देखिए वायरलेस, अभी तक हमने पढ़ा था वायर्ड लैन है ना, सिर्फ LAN, local area network. Default का मतलब ही यही है कि वो वायर वाली है। जब भी आप लैन पढ़ेंगे ना, it means वो वायर्ड लैन है, तो हम वायर्ड लिखते नहीं है उसमें। वायरलेस का मतलब क्या हुआ कि आपका जो लोकल एरिया नेटवर्क बनेगा, जो वीलैंस वगैरह रहेंगी, उनके थ्रू जो आपको कनेक्टिविटी मिलेगी एंड डिवाइसेस तक, वो विदाउट वायर मिलेगी। सिंपल सी एक बात ये है ना। तो देखिए, जैसे ही आप वायर्ड लैन की बात करते थे, वहाँ पे आपके सिग्नल्स रहेंगे, वायर से जाएंगे, राइट, और रिसीव हो जाएंगे आपके रिसीवर की साइड पे। यहाँ पे जो सिग्नल्स हैं ना आपके, वो फ्रीक्वेंसी की फॉर्म में जाएंगे। कैसे? आपका एक सेंडिंग वाला डिवाइस रहेगा, वो वायर्ड जो सॉरी वायरलेस के सिग्नल भेजेगा, जिनको क्या बोलते हैं, RF signal. RF means radio frequency के सिग्नल। अब रिसीवर की साइड रिसीव होगा, वो उसको रिसीव करेगा, राइट। अच्छा, एक चीज़ समझिए ज़रा, यहाँ पे जो सेंडिंग साइड पे अगर वायर वाला एक नेटवर्क था, उसमें आपको कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि सारा का सारा आपके कनेक्टर में, आपके केबल में ऑलरेडी इंस्टॉल्ड था, सब कुछ वो किया कराया रहता था ना, वो हमें नहीं करना। पर यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा कुछ डिवाइस पढ़ने पड़ेंगे। जैसे सेंडर की साइड पे ना एक एनकोडर डिवाइस होता है। एनकोडर क्या करता है कि जो आपके जीरो वन्स वाले सिग्नल पहले थे जो वायर से जाते थे, उनको अब ये फ्रीक्वेंसी में कन्वर्ट करना पड़ेगा, है ना। तो ये फ्रीक्वेंसी में कन्वर्ट करने का काम कौन करता है? सेंडिंग साइड पे एनकोडर। फ्रीक्वेंसी में जाएंगे, एयर पे ट्रैवल करेंगे, रिसीविंग के साइड पे जाएंगे। और देखिए ये एक डिस्टेंस रहता है, वायर वाले में तो क्या है, जितना लंबा आपकी वायर रहेगी उतनी दूर तक आप सिग्नल ले जा सकते हो। अगर बहुत ज़्यादा दूर तक लेके जाने हैं तो रिपीटर यूज़ कर लो। उसके अंदर कुछ लिमिटेशन क्या थी, जैसे आपको ट्विस्टेड पेयर केबल उसमें 100 मीटर से ज़्यादा नहीं ले जा सकते। इसमें भी आपका वही रहता है, लोड बेस और काफ़ी सारी चीज़ें हैं कि आप कितने मीटर तक ले जा सकते हैं, वो हम डिस्कस करेंगे आगे आने वाले टाइम में। रिसीवर की साइड पे डिकोडर रहेगा आपका, ये जो सिग्नल फ्रीक्वेंसी की फॉर्म में था इसको 0 एंड 1 की फॉर्म में दोबारा से कन्वर्ट करेगा। तो ये जो पूरा आपका स्ट्रक्चर है इसको बोलते हैं wireless lan, है ना। तो ये देखिए ज़रा, कुछ इसमें ऐसा टू फुली लेवरेज, अच्छा data should travel in both direction है ना, ओके। एक ही टाइम पे अगर ज़्यादा सिग्नल्स, हाँ ये पॉइंट ज़रा देखिए आप, ये मान लीजिए एक ही सेंडर और एक ही रिसीवर है। अब मान लीजिए यहाँ पे मल्टीपल सेंडर्स हों और मल्टीपल रिसीवर्स, जो कि एक प्रोडक्शन नेटवर्क में मिलेंगे, ये आपको बहुत सारे यूज़र मिलते हैं ना जो यूज़ करेंगे वाईफाई को, तो वहाँ पे एयर के अंदर आपके जो सिग्नल्स हैं, फ्रीक्वेंसी सिग्नल, उनका एक दूसरे के साथ ओवरलैपिंग का डर रहता है हमारे पास, इंटरफेरेंस का डर रहता है ना। तो चलिए देखते हैं अगली स्लाइड क्या कवर करती है। हाँ, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे। अगर आपको ध्यान हो, जब हम हब पढ़ते थे, हब में क्या था कि सारे के सारे डिवाइसेज सिंगल कोलिजन डोमेन के अंदर आते थे। रीज़न क्या था, हब जो है शेयर्ड नेटवर्किंग मॉडल पे काम करता है। कैसे? हब एक इंटेलिजेंट डिवाइस नहीं है, हब को नहीं पता कि मेरे किस पोर्ट पे कौन सा डिवाइस लगा है, राइट। अब जो एंड डिवाइसेज हैं सारे के सारे, उनको नहीं पता, जैसे मान लो मैं पोर्ट नंबर वन पे जुड़ा हूँ, मुझे नहीं पता कि पोर्ट नंबर टू पे जो पीसी है वो डाटा भेज रहा है कि नहीं भेज रहा। स्विच को पता है पर हब को नहीं पता। इसलिए हमेशा एक डर रहता है कि कहीं मैं अभी सिग्नल भेजने लगूं, हो सकता है कि पोर्ट नंबर टू पे जो पीसी लगा था वो भी उसी टाइम भेजने लगे और कोलिजन ना हो जाए, राइट। इसलिए बोलते हैं कि हब का जो कोलिजन डोमेन एक है, क्योंकि सारे के सारे डिवाइसेज एक टाइम पे भी सेंड कर सकते हैं, कोलिजन हो सकता है। आपके wireless lan में भी यही चक्कर है कि जब भी आपके डिवाइसेज ज़्यादा होंगे, शेयर्ड बेस पे काम रहता है wireless lan में, तो आपका इंटरफेरेंस का डर है, है ना। तो ये इसका साइड इफेक्ट है। हमेशा हाफ डुप्लेक्स पे काम करता है आपका, ये याद रखना है। जो डब्ल्यू लैन है, ये क्वेश्चन आ सकता है कि वो हाफ डुप्लेक्स है या फुल डुप्लेक्स है। आप चाहें तो फुल डुप्लेक्स मतलब कर सकते हैं, नो डाउट, बट उसके लिए जो अब देखिए कौन, ये कुछ ऐसा है जैसा मैं बहुत टाइम पहले सोचता था और पढ़ते थे कि आप AC to DC convert करते हैं, अगर आपको याद हो ना, एनालॉग करंट को आप क्या करते हैं, सॉरी अल्टरनेटिंग करंट को ही डायरेक्ट करंट में कन्वर्ट करते हैं। आप डायरेक्ट करंट को मैन्युफैक्चर क्यों नहीं कर सकते, समझ पा रहे हैं? तो ये थोड़ा उस तरह का क्वेश्चन है कि यस आप कर सकते हैं चाहे तो, बट उसका आर्किटेक्चर, उसकी कॉम्प्लिकेशंस, उसका वो सब बहुत ज़्यादा रहेगा, अलग है। तो हम जो अभी wireless lan है हमारा बहुत प्रॉपर तरीके से मैनेज्ड तरीके से यूज़ करते हैं, एंड किस में, हाफ डुप्लेक्स्ड मोड में। तो अभी अगर आपसे कोई पूछेगा जो wireless lan है, डब्ल्यू लैन, किस किस मोड में चलेगा, आपका हाफ डुप्लेक्स मोड में, राइट। ओके then, तो एक से ज़्यादा अगर आपके स्टेशन रहे, अच्छा, और ये थोड़ा सा अभी कंफ्यूजिंग लग रहा होगा आपको क्योंकि अभी मैंने कोई चैनल, कोई बैंड, किसी भी चीज़ का डिस्कस नहीं किया है। वहाँ पे आप अभी तो प्रैक्टिकल भी नहीं लग रहा होगा आपको, है ना। हाफ डुप्लेक्स में तो इतने सारे डिवाइसेस कैसे यूज़ कर पाएंगे। तो जैसे हम धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे अपनी वीडियोज़ में, आपको अपने आंसर खुद ब खुद मिलने स्टार्ट हो जाएंगे।
तो यस, ये एक मेन पॉइंट मुझे जो इस स्लाइड से क्लियर करना था, हाफ डुप्लेक्स वाला, आई थिंक ये क्लियर है। अगर क्लियर नहीं है तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, राइट, ताकि हम और इसको पॉइंट को क्लियर कर पाएँ। Wireless LAN full duplexed, yes ये मैंने लिख दिया, आपको बता भी दिया है, बट फिलहाल आपका जो स्टैंडर्ड्स हैं वायरलेस के, इसको सपोर्ट नहीं करते हैं, परमिट नहीं करते हैं। तो आई थिंक इस वीडियो में इतना काफ़ी है। अगली वीडियो में हम रखेंगे हमारे जो बेसिक टर्म्स हैं, राइट, वायरलेस इंफ्रास्ट्रक्चर की, जैसे बी एस एस है, B S A, S S I D, B S S I D, right, ये सब कवर करने वाले हैं। सो लेट मी नो, बताइए मुझे कमेंट्स में कि how is this first video of wireless, कुछ और बेहतर हो सकता है, कुछ और अलग एंगल से आप चाह रहे हैं, या फिर जो भी, अगर आप सेटिस्फाइड हैं तो प्लीज़ एनकरेजिंग वर्ड्स मुझे लिखिए कमेंट्स में कि yes you are doing good work and all, ताकि मेरा हौसला और बढ़ता रहे एंड यस मैं इस तरह की और ज़्यादा वीडियो ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के साथ आपके सामने ला सकूं। तो मिलते हैं अगली वीडियोज़ में and yes bye bye, take care, keep ख्याल रखिए अपना एंड यस बाय बाय।